जिस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं कॉन कैपसिकम सबची इसके मुख्या इंग्रीडियन्ट है 100 ग्राम स्वीट कॉन 6-7 लवसुन की कलिया 2 मीडियम प्यास 2 बड़े टमाटर 2 मीडियम सिम्ला मिर्च 1 अब टीस्पून हल्दी 1 अब टीस्पून धनिया जीरा पाउडर 1 टीस्पून कासमेरी लाल मिर्च 1 टीस्पून पाउबाजी मसाला नमक स्वात के अनुसार 1 टीस्पून ओईल 1 अब टीस्पून जीरा और धनिया पत्ते सबसे पहले कॉन को कुकर में डाल कर 5 विसल बजा कर पकाले सिमला मिर्च को छोटे-छोटे टुकडो में काट ले लसून, अदरक, प्यास टामाटर को काट कर उसकी प्योरी बना ले कडाई में 1 टीस्पून तेल में 1 टीस्पून जीरे का तड़का लगाए उसमें टॉमाटर की प्योरी डाले थोड़ा पकाएं उसमें सिमला मिर्च और कॉन डाले नमक डालकर टकन लगाकर पांच मिनिट पकाएं बाकी के मसाले डालें वन मिनिट चलाएं दन्या पत्ना डालकर सव करें हेल्दी एंटेस्टी कॉन कैपसिकम सबजी रैडी है रोटी के साथ परोसने के लिए पसंद आये तो लाइक, सब्सक्राइब एंड सेर करें